कि यह आनन्द क्या हुआ तुम मुझे इतना दोड़ता है क्या हुआ मेरी नीली उदास हो क्या अभी तुम मान भी जाओ हार गई मैं तो इस समुद्रमा की बेटा हूँ ठीके ठीके में हार गई तुम समुद्रमा की बेटा है न ये एक दिन में भी समुद्रमा की बेटी हो तो तू भी बताएगा देखो तुम बैठो इनर तु सामद्रमा की बेटी है हे प्रूट हो मात प्रूट्ष्ट अनन TV आनन, ये भाई, भाई आपको माजी बुला रही है, आनन, आरे मा क्यों चिल्ला रही है उधर, वो कल नाव निकालने के लिए दक्षिन वगेरा लेके पुजारी से मिलने के लिए जाना बोला ना मा, मुझे अभी किसी को नहीं मिलना है, आनन, तुम जाके उसको बोलो देखन के लिए, बोलो कि मैं कही गया हूँ, ठीक है, ठीक है, माजी, आ, आली बाई, आनन का है, कल समुद्र में निकलने से पहले बड़ों को गुला कर पुजा करने के लिए बताया था, उनको याद है कि नहीं, मैंने वो कुछ बूला रही, आपी सिर्फ जाना से काफी है बोला, क्या समझ रहे हैं अपने आपको, एक कैसन याए है, आउरत होकर इन सब के बारे में मैं जाओं क्या, अगर मैं वहाँ गए है तो, क्या है पंचमी, इन सब के बारे में तुझे पता नहीं है, क्या पूछेंगे, वो सब चड़ो, ये भी नहीं पता है कि, इस समुद्र के प ये में नहीं पालेंगे तो बहुत बुरा है, उस बेवकूप को एस सब पता है कि नहीं, आपको तो काफी सालों से इसका आदत है ना, अब ये पुझारी कुछ गडबड बोलेगा कि नहीं उनका डर है, क्यों इसे दूर रखने वाले हैं, हम तो नियमों जिसे ही बुला र ही है, अच्छा में एक पूछू, तेरे लाडले बेटे को नियम नहीं मालूम होगा, लेकिन तू अपने बड़ी बाप की बेटी है ना, अगर आप बुरा मानेंगे तो वो सोच रहे हैं, इसलिए वो आने के लिए मना किया, आखिर मैं क्या बोलू, नियम के अनुसार ही आ आप लोग आके बुला रहे हैं ना, उस वक्त उस जमीन पे आके, यहां क्या घर बनाओं पूछे तो मैंने कुछ बोला गया, हां मैं हां मिला हैं ना, हां ले लो ओ सब हम नहीं बूलेंगे, आप यह आकर अच्छे तरह काम करवाना है जरूर मैं आओंगा, वही है ना, रितिया और रिवास, लेकिन, लेकिन तुम्हारे बेटे जब नाओं आओं निकालेंगे तो सिर्फ मैं आने से होगा क्या, हां ठीक है, ठीक है, मैं आओंगा, जैसे भी हो, हम सब एकी जगह पे नाओं निकाल रहे हैं ना, आपके आशिर वह तो हर वक्त है ना, ठीक है, अब मैं चलती हूँ, ठीक है, कल सुम्हे हम सागर किनारे मिलते हैं, जल्दी नाओं निकालने बोलो, अभी तो बहुत देरी होगे, लो, उनको देड़ो, है माता, लेला बटा, जलो ये लेलो, चलते है फिर? आपकड़ो, ठीक है, अपकड़ा, आपकड़ा, आपकड़। पानी में लेखता हुआ नाओगा देखो कितना भी सुन्दर है देखो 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 रे देखो रे देखो देखो रे आज कुछ मिलेगा का नहीं मालो मैं बहुत काम है ठीके ठीके अरे तू इधर दे तुमारा बैटा वापस आया गया तो इधर का आउरत लोगों को कुछ मचली देने को बोलोगो क्या इतना शक्त से क्यों बात करती है आखो भी मालूम है ना ये मचली के बारे में अगर मैं कुछ भी नहीं बता है तो वो सब देख लेंगे मुझे तो मालूम है ना इसकी माँ है ना क्या नमें इसको दुरगा वो भी मचली बिखन वाली थी ना आज कर मैं वो सब नहीं बूलूँगी हरी चोकरी तुमें पुराना बात यहाद है नहीं क्या वो सब इसको मालूम है चाचे अब क्या बात करती है तो इसको पसंद नहीं तो भी मैं बात करूंगी मैं ब्या करके इस गाओं में आने से पहले मैं और इसकी मा हम दोनों मिलकर भहुत दूर मचली बेचने के लिए जाता था मालूम है उसके बाद इसका बाप एक बड़ा नावगा खरीद कर बहुत बड़ा आदमी हो गया इसका दीदी है उसका बेटा माल में कोन है वो ही आनन्द है उसके बारे में आप प्यरचुप रहेंगे क्या आपको व्यापर करने के लिए मचली तो बस है न उसे चोड़कर इतने बा हाले में तुम कैसी है अभी इसके पास थोड़ा पाइसा है इतना गैमेंड है इसको यह चोटे से गाओ मैं कितना बेड़े आदमियों को मैंने देख लिया बेड़ी आई है गैमेंड वाली अब आगया थोड़ा जल्दी चलना अरे हाँ अबे हाथ तो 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 हरबड़ी नहीं दिखाने का हाट चल तेरे वो कुड़ा पहले हुआ औरतों को सब दे दे ना पहले हाँ मुझे तो रुपांच किलो दे दो बाया इसमें दाव श्क्राइब बेचने के लिए नहीं तो मैं क्या लेकर जाओंगा अच्छे दाम मिलेगे तो देंगे दाम हम ताई करेंगे और वो देंगे वो सब बातें फिर करो अभी तो अच्छे दाम पे ही देंगे हाँ इस जगह पे अपना ही माली का खास आदमी यानि की मैं यानि की खटमल दरा बाप है रहे हाँ ठीक है तुमें एक दाम बताओ दाम मैं बोलूँगा मेरे अलावा कोई इस जगह पे दाम भी ने बोलेगा अगर कोई और बोला तो तु देगा क्या अच्छी दाम है तो मैं दे दूँगा तेरा नाम है इसलिए रेलागरी तू दिखा रहा है हाँ आप बताइए हाँ आप बताइए ये क्या तुम लोग चुम्बन दे रहे क्या अभी तुम भी तो बोलो और गाहे कार मैं दानमvision पुलूंगा इताम के लिए 30 रुपिय। अच्छा इस दाम के लिए लहीं दूँगा आप चाहहा इस दाम के लीए बोल्ट इस दाम हाँ हाँ आप though आखिर मेरे को और मेरे पागर है क्या तू अच्छी बात भी नहीं आते हैं भगवान डब्बा खोला क्या आज मिलेगा सबको बहुत सारा है ना भाजी ऐसे गुस्सा उनने से कोई काम नहीं चलेगा यह तो कोई पहली बर नहीं है ना वो साला ऐसा काम बहुत पहले से कर रहा है वो यही बात है तो तुचा कर चुमा दे दो उसको देखो पहले इस गावं का अधिकार किसने लिया था मालूमे तुम्हों ने रहे का मालिम टिपु सुल्तान की बच्चा कुछ भी बेलो मगर तुमारा बाप नहीं होता है अरे देख यह कोने मालूमे तुछको इसका बाप मूच वाला है मेरा पदी इतना बड़ा मूच है इसको मालूमे तुछको कितना गोरासा कितना सुन्दर है इसका बाप मालूमे तुझे यह डब्बा ऐसे उठाकर एक खोल कर उंगलियों से चटका उठाकर इस तरह लगाएगा देखा और एक बड़ा सा चीक आच्छी आरे चुपकर उसका डब्बा है ये डब्बा वो तो मर गया लेकिन डब्बा ढूंड कर मैंने नहीं गी वो एक चीक चीकेगा तो क्या हो जाते माल में इधर का लोग सब घबरा जाता है तू मुझसे प्यार से आवस देगा देखो वो लाती दो दो अरे वो इतना देर से कपड़े के में ला खड़ा था क्या अरे तूजा वो टावल उटाकर एक पगड़ा बांदेगा इस तरह हाथ रखकर ख़़ाओ जाएगा फिर मुझे देखो मैं काम पर जाता हूँ जाकर वापस आउँगा ऐसा बोल कर चलेगा वो किसी से मारेगे त अरे माजी टाइम बदल गया अभी शहर के बड़े बड़े कंपनी अपने दलालों को बहुत सारे हाथ में पैसे लेकर बेशते हैं यहां पर आइसा ही चुबलो तुम दोनों गदे हैं गदे वो सब लोग इदर आने दो इदर का लोग उससे कुछ भी नहीं खरी देगा तो हां किर वो मुझे से आकर मांगना पड़ता है ना जगह पे वियापर में कौन मेरे को तोड़ना वाला मेरे को जड़ा देखा है यही मर्द है यही यह सागर का मा का खेल एक गाउं से चले जाने को कहे तो दूसरा गाउं तुमको मिल गया आना अब तु कुछ है ना जनम हुए गाउं को निकल कर यहां आना बहुत मुश्किली हुआ बाद में सोचा है कि यहां सामुद्र तो इतना विशाल है ना यहां नहीं है तो दूसरे यहां वो कितना अच्छा काम करता था उससे बहुत बूरा मान कर दूस ही ठह रहता उन लोगोंने बीवी मर जाने के बाद उसको दूसरा बीवी आ गई मुझे मालूम है वो तुमको उस बार में नहीं मालूम एक आदमी को दूसरा पत्नी थी वो बेचारा है पहले में चोटी मा से बहुत गुसा दी बाद में उसे देखकर तरस आ गई हाँ, इस उमर में मैंने क्या-क्या नहीं देखा सागर में जाकर मचली पकडने वाले के जान उसके बीवी के हाथ में है इस जमाने में वो पुराना कहावत कोन येकिन करता है इस जमाने के लड़की-लड़कों कितना अंदर है मा आज बहुत ही अच्छा दिन था समुधर मा ने बहुत कुछ दिया चलिए ये पकड़िए अरे, मुझे क्यों दे रहे हो, तेरे पास ही रख लो अरे, मेरे पास है या आपके पास एक ही तो बात है वो ही सच्च आज अच्छा बिसनस था, तो आपके लिए ये तू कितना अच्चा है सागर मा तुमें रख्षा करेगी मैं एक बात बता दियूँ, एक अच्ची सी सुन्दर सी लड़की देकर तूमें ब्याग करना है मैंने भी इसी के बारे में बताने वाले थी अब ही उसके को ही जरूरत नहीं है इसे सुना है दादी, इस जगह में उसी एक लड़की है क्या मैंने कुछ नहीं बोला ऐसे, एक नई लड़की को देखने की जरूरत नहीं है आहा, वो बाजना शुरू किया ठीक है, मैं चलती हूँ अरे अम्मी, कल तक तो सुखा हुवा समंदर था ना आज कैसे थी, ज्यादा मच्री पकड़ा किया अरे क्या बोलने का, अरे इतनी मच्री थी, उठाने में बहुत ही मुश्किल था ये सब आनद बये के वज़े से है न, ये सब हो रहा है हर नाव वाले के जैसे नहीं है अपना भाई, अपना हिसा कुछ ज्यादा है दे दिया उन्होंने आप भी उसी तरह ज्यादा कमानी है, बाद में हम भी निका कर सकते हैं न आमीना, शादी तहीं क्या क्या, अच्छा खाना होना चाहिए, तब मज़ा है बहुत बड़ा प्लान बना है, शोने के लिए अपना जगा नहीं है, वो साला जाके शादी करने वाला है अरे बीवी, क्या जी, ये पानी लेगा या क्या, हाँ जी यही बात, फिर देरी किस बात की, अपना बेटी इसका गबला दे दिया क्या, वही देने आई ती मे, तू पहले काम कर, शादी और जनाजा शबबाद में तेरे को मैं बहुत बार बोला है, काम के बीच में कोई कहानी ने बोलना, मैं कुछ भी नहीं बात करें, तू नहीं बोले तो तेरी बेटी बोली ना, वरना पानी लेने वाला वो लड़का बोला क्या, मेरे को एक बार गुशा आगिया ना, चो उठा के पटा दू का सबको, अरे मैं आ रहो भाई, अगर मेरा नजर नहीं गया तो हर जगा बरबाद हो जाएगा, अली भाई अभी तक आया नहीं, भाई भाई मैंने देखा, वो अपने मकार भाई के दुकान में सोते हैं ना, तब अपने मकार भाई और उनकी बीबी, अरे वो सब मिलकर उस दुकान म तो नहा लिया क्या। समधादर के लिए एक सचाई है। अगर और अउरत के साथ लेटा, तो नहाने के अबाद ही समधान bent опять उतरना। अब और और अशेन के साथ लेटा कौझ। तो वह मस्तान के दुकान में सोता है? कान के अंदर नहीं, सामने, बाहर, मेरे को वो लड़की बहुत पसंद है, लेकिन मैं शादी किये बिना… हाँ, चल जाके नाव पे बेट जा। हाँ, तो फिर वक्त बरबाद नहीं करना, चलो ए भगवान, इनके देखबाल करना हाँ, आज मेरे को एक चीज तो जानना ही जरूरी है, बहुत इन हुए जगड़ा करने, यह सब सोचकर मुझे बहुत पुछाता है, इस तरह में और मेरे पाती मिलकर इदर का लोगों को मार मार के चूर किया, मारते वेक सब लोग नीचे गिर जाएंगे, तो फिर मारने वाले सब लोग मेल कर उसे मारेंगे, पहले बोला गिरने के लिए, अब ही बोल रहे है, मारने के लिए, अगर तुम कुछ चाहिए तो मुझे पूछो, इस तरह पाउं रकर, इस से किचकर एक तपट मारेगा तो, अच्छा वो सब तो वो लोग करेंगे ना, आप सिर्फ चलिए ठीके ठीके, अब ही बोला गिरने को ना दिये अबिना तु किसको दे रहे है, अगर तू अच्छा दाम देगा तो हम तेरे को देंगे बाई, आम हम ताह करेंगा बाई, आपे जान अबे, वो सब पहले, अपने बोस को मालूम है ना, बाई देर लिए, अबे तेरा बोस आल अबे भया, आजा यल्दी, देखना हमें करें तेरा ये भी या, अबे मारो इस लौंटो को, अबे एक दिया सामने नहीं आरे ने, क्या? अबे वोट, वोट वोट उसे मार! वड़ मुदर मुदर अजर ऐ हुआ। अ... और ये रल पह... अ Miss एह एह ए मैं पड़ ड़ बोगे डियो अज्व्यो धराः पीज में करें ल हम डूत जुर्व मुझे ऑब हम हमकित Sustainable participation.. gesetz जुरब हमस्तरों डाशित बीके दोर्ड दें लुखिस समरे भी करते ग्लन kijकर बाना करेसे fajचे नो गलने धर Newpat भुप में एपने के अशड़ कि एयहा हो इसर सर घुमारा यार जो सर्चकर के घया हो जो पर आप इसली शरो में आप है फिर से चक्कर खार रहे हैं आओ इस तरह पाऊं रखकर उस तरह पाऊं रखकर पीच्चे मोड़कर दोड़ा सुन लेजिए ये जो है वो नाव चलाने के लिए इससे मारूंगा तो मर जाएगा हम मैनत करते हैं कमाने के लिए नहीं ताकि हर कोई यहां फे भूक से ना मर जाए हम मचलियों को अच्छी दाम में ही बेचेंगे उसके लिए अगर कोई रुकावट हो तो अगली बार मैं रमला उधर क्या कर रही हो रमला इधर आने के लिए बोल रहा हो ना अच्छा इसको देखने के लिए तो मतलब मेरे को कुछ हूआ थीक है है ना बात नहीं है इनके लिए तो कोई और नहीं है ना आनन बाया अच्छा होने के लिए अलह से दुआ मांग रही हुमे अन दुश्मने आपको पीटा है क्या इनको मरना नामुम्किन है मैं जाओ अली बाई, तुम बहुत किस्मत वाले हो वो मुझसे बहुत प्यार करती है लेकिन उसकी अब्बू हमारे शादी के खिलाफ है वो साले के मन में कुछ और है उनसे शादी करना है उनका प्लैन है क्या बात कर रहा है? रमला मस्तान की बेटी है ना? बेटी कैसी बीवी बन सकती है? वैसे नहीं, इनकी अम्मी जो है ना उस लॉंडे का तीसरे बीवी है इनकी अम्मी की पहली शादी में से है ये किस तरह का आदमी है वो? तू पहले एक मकान बना उसके बाद इस से शादी करें उसका नाम नीली है वो सबकुछ उधरी छोड़के मैं इधर आ गया उस जगा छोड़ा भी तो क्या? आपके पसंदेदर लड़की को की छोड़े? अली भाई, दुनिया के बारे में तुमें और समझ रहा है इधर पैसा ही सब कुछ है उसी के लिए लड़ते है अगर पैसा हो तो कोई कुछ भी नहीं पूछता सब कुछ हर कोई भूल जाता है अभी मेरी मन में बस मा है मा के लिए मैं कुछ भी करूँगा जानते हो मेरे लिए उन्होंने क्या कुछ नहीं खोया है पूरी जिन्दगी मेरे लिए जिया है उनकी खुशी के लिए मैं कुछ भी करूँगा नीली दीदियां आपने बड़े मचलिक को जिन्दा देखा है क्या? हाँ, वो इतना बड़ा था सच्छी, मैंने तो यह बी तक देखा नहीं है अगर तुमने आनन बाया से पूछा तो बस पकड़ लाएके देंगे ए, तुम इतना तकलिफ मत उठो मुझे पूछेगा तभी, मैं भी कुछ न कुछ जानती हूँ हरे क्यारी, तुमको येकिन नहीं है क्या? जूट कहेंगे तो कैसे मानेंगे? हाँ, जूट, मेरे को पंच वो उमर में मैं उसे देख लिया मैंने सीधे उस मचली को पकड़ा वो तो किसी सुखा हुआ मचली होगा अरे, चल तू, तुम सब लोगों को देखना है क्या? मैं पकड़ कर लाऊंगी सिर्फ आनद नहीं है में भी इस आगरमा की बेटी हूँ अगर दैर्य है तो समदर में जाके दिखाओ ना तो वहीं पे पड़ी है चल चल देखो, मैं जाओंगी अगर दिल है तो जाओ ना सच में मैं जाओंगी जाओ चल तू, तकह मार जाओ, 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 जाओ या बात है, तुम लोग क्यों ऐसे देख रहे हो बड़े मचले पापर ने केरे देदी गई है किदर? दो समदर कुए उंदर अरे पापरे ये नीली किदर गई? आरे नीली अरे उंदर आरे बड़े, पकड़े रहना, जोनना मत आजा अरे, जाओ उपर, उपर अभी बाहर निकल निकल बाहर नहीं, मुझे उटाओ लाला... देखो ना मैं तो कितना पागल हूँ तुझको मैं गले लगानी आये हूँ तु तो मेरे प्यार हाँ आजा मेरे जाने जान तुझको नहीं चोड़न तु आजा करना जाँ देखो ए अच्चा मासर मैं तुमको दुंगी ओ देखो ना मैं तो कितना पागल हूँ तुझको मैं गले लगानी आये हूँ मेरा मन तो मचल मचल कर नाचता है पूलों की बारिश में आकर हम दिले देंगे मुझको इतना तडबाते हो क्यों ए बता एक चुमन के लिए तरच जाते हूँ मैं लेहरों पे तू आकर मिल जा ये हावा की तरह मुझे उठाओ इंतजा करके मैं तो आजा मेरे सन के हम दो राव जाएंगे दो तो मेरे आगर के तो देखो ना मैं तो कितना आगर हूँ तुझको मैं गले लगानी आई हूँ हूँ हम सब में कर सबनों को ये तो आई हूँ कगाना गाएंगे आऊ जाएंगे उस पार कही दूर जाएंगे त्री मकागे तो कर हम सब मिलकर नाचेंगे मेरे हम सब लाकर मुझे लेके जाओ सपना का दुनिया में आओ हसकर नाचेंगे आँगा मैं अब चल चल कर आगे जाओ हाथों की कंगे नाचेंगे हमां तुआ जाँ असपास मैं गाओं तुम भी गाओ को देखो ना मैं टो कितना आगल हूँ तुझको मैं गले लगानी आई हूँ तु तो मेरे त्यार हो आजा मेरे जानी जाओ तुझको नहीं चोड़ू मैं तु आजा कर नाचेंगे देखोंगे अच्छा मौसम मैं तुमको रूँगी जाओ देखोंगे मैं तो कितना आपागल हूँ तुझको मैं गले लगानी आई हूँ जैसे तुम लोगों ने बोला मैं तुमारी नीली दीदी को लेके आया हमको नहीं चाहिए बचा के लेके आया ना तुमें रख लो कौन किसको बचाया आप लोगों को मालूम है गया मुझे तो बहुत बड़ा मिचली मिली थी ये आनन्दा कर बचा लिया ने तो वो बहुत बड़ा मिचली पकड़कर में इधर आकर खड़ी हो जाती मालूम है वो सब देकर तुम लोगों ने कल बता थे इधर का मर्द लोग सागर में जाकर छोटा-छोटा मिचली पकड़कर लाता है लेकिन हमारे साहिली समुद्र में जाकर नाओं में बहुत बड़ा मचली वो इतना बड़ा है अकेले पकड़कर लाए वो सब लोग बताएंगे हमने तो देखा न कैसे पकड़े हैं तु जा आनन्द क्या रहे बहुत हज़र ही है तू एई जितना भी बोले तो सुनते नहीं आओ इदर उदर गुमते रहती है क्या साली लाउंडी अपना आउकात बूल के लड़की लोगों के साथ गुमने फिरने वाले त्पेरे को मैं देख लूँगा तुमको समझा ना साला ए साली इदर आए अरे तू चुपकर नहीं तो मारूंगी उसके लिए अभी हाथ चोड़ो नहीं तो मैं मारूंगी तुझे उसके लिए मेरी मर्दानगी की क्या कमी है अभी एक मूच रहकर आदमी नहीं बन पाएगा मालूम है तुझे अरे मेरे प्यारी बीवी जान आखिर यहां तो कुछ हुआ ही नहीं ना अरे वा ये लिड़की के बारे में क्या मालूमें तुझे देखो वो तुमारी बेटी है ना इसे में नहीं चोड़ूंगी मा बाप से क्यों इतना चिल्लाती है वो क्या क्या अरे तू चुपकर नहीं तो मैं तुझे मारूंगी तुमारा बेर में मैं आभी बत्ता दू हूं क्या इधर आकर भाई ये जूट बोले इसलिए मा को गुसा आया उस समय उसको उतना गुसा नहीं तो तुझे मारता था वो खाने के बौद वो गुसे में गया है चुकर खड़ी हो जा नहीं तो मैं आकर मारूगी तुझे उसको मत दिखाना देख देख के मेरा हालत यही है न ले तुझे मोरना चाहिए उस दिन बतायता अमारे नव के कामें उसे मत बुलाओ वो बहुत अच्या काम करता है वो जो मैं बोला वो गलत है क्या आज इस जगह में उनके जैसे एक नवजवान ऐसे मेहनत करने वाले को तुमने कभी देखा है आज तक उसके बारे में उस दिन तुम क्या-क्या बतायता अब क्या हुआ अरे तु बोल मैं क्या करू अब जेलदी अमारे बेटी को ब्याग करने के वारे में सोच ओ तू मुझे आभी नहीं शादी करना है मुझे आभी पढ़ना है तुम्हारा पढ़ने के बारे में मुझे मालु मैं एक एक लास में दो तीन वर्ष बेटी है तू, मेड़ा पढ़ने वरी आई है, लेड़ी की बतना मोग जाए तो गाउं के लेख नहीं चोड़ेंगे, बतना नहीं हुआ ना? हाँ, बहुत अच्चा, अब मेरे को काली दे सकता है ना? अब मैं क्या गलत बात बताई, तुम्हारा साही बहन के बेटे से इसे ब्या करवा दो लेकिन उस वक्त तुम ऐसे नहीं बोला ना? वो काले बंदर के लड़का बोला ना? वो साच्चे ना, तुम्हारे बहन क्या गोरी है क्या? उसकी बेटा, उसका पिदा जैसा है मालू में? अबी वो अपना बाप का बेटा बन गया, होने दे, अबी सब सही है, लेकिन इसके कारण तुम मेरे को गाली मत देना हाँ, चोड़-चोड़ मुझे नहीं सुनना है, हाँ, वो मेरे बहन का लड़का है, लेकिन मेहनत करने वाला है कि नहीं पूछे तो, मेरे को कुछ खास नहीं लगता उस बता अबी वो सामुदर में जाएगा तो क्या? हाथ में बहुत पैसा वाता है ना? पूराना बात बताकर यूही बैठ जाए इदर, कल हमें दूसरा गाउं जाना है, जल्दी से हमारा बेटी क्यों ब्या करवाना है, यस लेड़की क्यों यही चोड़ना अच्छा नहीं है, ये पढ़ने को जाएगा तो भी मुझे इदर आच्छा नहीं लगता है, मालुमें तू भी तो बहुत टेंशन दीना अपनी मा को, हाँ, मेरा बेटे के आनदो बाद में बता दूंगी, आज भी मेरे को नीचे सोना पड़ेगा हाँ, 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 हाँ अनन्द नीली रो मत मेरी लीली को मैं किसी के लिए नहीं छोड़ूँगा कल मुझे कुछ लोगों ने लड़की देखने आता है तू जाब, कुछन-कुछ तो जुगाड करेंगे हाँ मैं समुद्र में डुपकर मर जाओगी जब तक मैं जिन्दा रहूँगा, मेरे साथ ही तू रहेगी तुझे मैं मरने नहीं दूँगा, किसी और के होने भी नहीं दूँगा आनद पाप करने वाले हैं, इसलिए तो जो आपके बड़े वाले कहते हैं उसी बात को मानने पड़ेगी ये एक और नष्ट सहने के लिए हमारे मन में तो बल नहीं है तुम जल्दी गर वापस चलो बेटी मैं नहीं गर जाओगी, मैं समुद में जाएकर मान जाओगी कहा जाने वाले हूं तू ए बगवान, मैं क्या करूँ क्या है आनदिय सब तू इदर है, जोखरी रुकर है यही व्याद करने वाले लिड़ी को रात को चुपके आकर बुला कर तू इदर लेके आया मैं तुझे देख लूँगी और तू चुपकर करी किया है हारे वा, तुम्हारा बैर में सब कुछ मान में तू और तुम्हारा देदी इस कोणनी में अव्या चुप रहे हैं रात के टाइम हैं सबको पता चला तु शादी रुख जाएगी चोड मुझे चल रहे हैं अबे आरे चला नहीं तुरुक चोड़ो मुझे चलो आंदर चलो मेरे बास तो सुनो आनन चलो आंदर चलो अरे आओ तुस्से जाकर अच्छी तरह जगण करने का ने तो में तुझे में जोड़ोंगी जाओ आंदर क्या बेटी है बाहरा अंदर चुपकर नहीं बैटो अरे बाहरा तु आरे बाहरा आ तु इदर हटके ख़णार है कहा है वो चोकरा तुम्हारा बेटा को कही वहें पर नहीं देखा देखो आखरी में एक बात बताती हूं अगर मेरे बेटी के आसपास उसे देखोंगी तो असमार काटने के बाद भी समधर में जाके फेक देंगे उसको इस तरह बत करना अच्छी तरह बता उसे तुबारह इसे कुछ नहीं करेंगे उसकी ब्याग तेई चुकी है अगर शादी तय हुआ है तो वो हम करके भी दिखाएंगे ये मेरी बात पर रेकिन कीजिए कभी ऐसे नहीं करेंगे तुम्हारी मौ मरने के बाद मेरी माने तुझे पाला है ने इसलिए बताती हूँ उससे मेरे गेर के पास देखोंगे तो सच बेमार ना लोगी तुम्हारा बेटा कैसा है सब लेड़ी की लोगों के पीछे जाता है न वो तुम्हारी वो सोबाव उससे भी मिल गया या देखिये बेकर के बात है मत कीजिए अरे वा बेकर के बात है क्या आरे तुम्होरा दीदी इस गाउं कर इदर उदर घूम कर एक बेटा को पाइदा किया ना वो ही है ना तुम्हारा बेटा आनंद तू भी अच्छी नहीं तुम्हारा दीदी भी अच्छी नहीं है बस तो कीजिए पागल जैसे दिखने वाले मेरे पापा को आपने पापा तो यहां से निकल दिया ना तब मैंने यूही बेटी दी गया है क्या यही कितर देखे उस दिन भी इसी चाकू लेकर मैंने आई थी अगर मेरे बेटी के शरीर पर चोठा सा दाग भी निकला है तो ना आपको मार कर समुधर में पेंगतूँगी अपको शरीर को बस काट काट कर बेजूँगी मैं बहुत दिनों से मैं भी देख रही हूँ सोचाता कि मेरे दीदी बहुत अच्छी है वो बुरी नहीं है उसी की तरह मैं ही हूँ यह समुधर मा की कसम है चलो चलो यह समुधर मा की कसम है अजय का लुद में अगर वह गूमे तो उनको मैं खतम कर दूँगा है मुझा कर रही हो तो तेरे मा को कैसे बलाओगे तेरी मा की साथ कैसे वहा अही होगा है तू करेगी तो भी क्या करेगी आपए यार तू यहाँ से चुप चप अच्छा है अभे जा रहे बुट्टे अभे तु बेकार में झगढा कर रहे इनके बेटे को पता चला ना बाढ़ में जा तू तो अ Environ से चेला है अभे जा अबे नई जी नई जी उसको छोड़ी आभे तू जाना यार अबे होई चंद्रा तेरा मेरे को मालूम है कि तू दारू पिया हुआ है यहां के रेला गिरी नहीं दिखाने का अपना यह जो अवरत जो है ना हर एक अवरत की जैसे नहीं है तेरे को चीर के फेक देगी वो पेदा नहीं किया तो भी जिंदगी का दर्द उसको मालूम है अगर गुस्सा आ गिया फिर कोई तूफान उनको थमानी पाएगा अब तू जा अब तू जान अबे चंद्रा बिटा और थोड़ा दारू देना बिटा आप ज़रा खर जाई अबी एक बोतल छोड़के एक ग मेरे घर में आके मुझे ही मारेगा अबिटा जान जल्दी आगा कोई किसको पक्राइब उसको में कि मार खा रहे होई अपरे अपने चंद्रे को मार रहे है है अनर अनर ए मेरे लड़का को छोड़ो यार अब पापरे है और मेरे दीवी काहा है हुआ हाला है एरे बीवी जान एरे इसको या के उना समालडो यार। अबे फिर्चा आगया हर्चा है आ परहे। हाँ यह प्रहे। मेरा बाब रे कौन मेरे बेटे को इस तरह मारगर चोड़ देयोם सिर्फ आपके छोटे को ही नहीं आ पके बड़े को भी मिले है देखो जी इस तरह नहीं ज़ोडने कर वह लोगों को मेरे बेटे को उठाऊ उठाओ उठाऊ तिरसे क्यों, सब मिलके और उसके पास जाके मार खाना क्या मैं इसे मार ना लूँगी, मैं इसे यूँ ही नहीं चोड़ूँगी मैं उसे बाद में देख लूँगी मारूँगा, मार के टुकडे टुकडे करके समुजन में फिक देंगे माफ कीजिए, हम तब बहुत पापी लोग है, इस गाउं को चोड़ कर हम चले जाते हैं जाना पड़ेगा, जाना ही पड़ेगा, इस गाउं को एक उस्ताज है, यहाँ एक नियम है, कुछ भी तोड़ने ने जेंगे हम यहाँ तुमको याद है न, तुमको पहले ही यह गाउं शोड़ने के एक नियम दिया चा पहले, जब तुमारी बहन और वो मुसलमा लड़का प्यार में था, जब वो जवन लड़की जब घर में ची और तुम लोग नाव और जाल खरीजने के लिए बाहर गया, तब एक दम मैं जब जी है क्या, यही न, जब उनको घर से बाहर जब निकाल दिया चार्ब, शमुंदर में जाने वाला मांजी जब वापस आके देखा है तो उनका बीवी और प्रेमी मरा पड़ा हुआ था, ऐसे कितने बाहर तुमारे लिए इस ग्राम के लोगों का पैर मैंने पकड़ा, अभी देख, शाजी चाहिए किया हुआ लड़की के पीछे एक बंदा पड़ा हुआ है, करने ने जूँगा, मैं यह होने ने जूँगा, थू, इस ग्राम में और भी है लोग, इधर रे एक नियम होनी चाहिए, अरे उनको मैं यहां के हम जैसे एक मैं माना तो, अब देख उनको जो चाहिए था, वो मिला, मिलने के बाद हम बेकार और वो बन गए यहां का बड़ा राजा, मानूगा नहीं, मैं यह होने ने जूँगा, मार के फिक देंगे, दोनों को हम चले जाते हैं, इस काहों को चोड़ कर चले जाते हैं हम, हम को माफ कीजिए, मेरी बेटी को माफ कीजिए, हम चलते हैं कहीं भी चले जाओ, वरना जोनों को मैं इस काहों में जीवन रहना मुझसे नहीं होता है अगर तू तो मेरे पास दूसरे काहों नहीं आये होना, देखते रहना, इस समुद्र में तेरे मान लाश पड़ेगी हम किधर जाएंगे? कहीं भी जाएंगे, समुद्र इस काहों के ही नहीं है विशाल जैसे दिखते ही इस समुद्र में, किसी शोर के जाकर हम जीवन बिता सकते हैं, हमको मालूम है अगर ऐसा ही जाना है तो, फिर जाते ही रहना है ऐसे ही सब कुछ छोड़ चार के जाने के लिए हमें क्या पाप किया है? हम पापी लोग है, जेवन बर दाउना पड़ेगा जब तक मैं जिन्दा हूँ, तब तक मेरे बेटी के सामने ही होना होगा अगर तुझे कुछ हुआ है ना, मैं जिन्दा नहीं रह पाऊंगी तुझे ही साथों में सोंपकर, तेरी मा मर गिये बेटा चलो पकड़ो वैसे ही हम यहाँ पे आये, मेरे पिता जी इधर ही थे लेकिन अब जब हम आये कुछ भी नहीं है मेरे पिता जी के दूर के दृष्चदार भी सब कुछ लेके अपना मोटी लक्ष्मी की जोरू ना, शंकर साहबा उनके जाने के बाद जो भी कुछ था, वो सब वो ले गए कुछ भी नहीं बचा हाँ हाँ हाँ, तो ऐसा नहीं, जब समदर में गया तो मर गया ऐसे गंदर लोगों को अपनी समदर की माता जल्दी बुलाएंगे कैसे भी करके, हमने खुद के लिए यहाँ पे एक घर बनाया है मेरे पापा के नाम पे जो भी था, वो सब लेने के लिए हम इदर आये है करके वो दोनों शुरू हो गए, मा और बेटे मिलके अतर चाहिए क्या, अतर, अतर लो भाई, अतर मर्द हो या अवरत, साब लगाते हैं अतर वो भाई, अतर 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 हो जो जो भी तो, अतर अतर है क्या अतर आई, सालाम अलेकूम अलेकू असलाम मैं यह समझा कि आप यह सब बेच के वही पर बेट गया यहां आके बहुत दिन हो गया इस गाउं के तो लोग अपने को बिजनस ही नही दे रहे ना वो सही है अरे मकार भाई कौन है यह फरिष्टा वो तो हमारी नही बीवी की लड़की है अच्छा हाँ वो लड़की बड़े होने के बाद देखो मैं अपना बीवी बनाओंगा अल्ला आपकी तो तर्की बच्ची है अरे मकार भाई लेकिन इस फरिष्टे को लेके तुम्हें बड़े तक्ती पर पाउंच सकते हो हाँ देखो अब भी हमारे मुल्क में अरे मुल्क से बड़े बड़े शेख आने का टाइम है वो क्यों आते हैं मालूम है किस लिए अरे मौज मस्ती के लिए आप याई शेख गंदी बाचने करने का रहे अरे गंदी बात नहीं है अबे मकार भाई जड़ा सुनो ध्यान से सुनो ये शेख लोग जब आते हैं न बड़े बड़े सोना और गहने वगेरा सब लेके आते हैं उसके बाद ऐसे फरिष्टों के साथ वो शादी करते हैं दो चार महिने के लिए वो बेगम और बाच्चा के जैसे मौज करते हैं और ये मौज मस्ती के बाद वो लोग जब जाते हैं ये धन दौलत सब इस फरिष्टों को देखे वो तीन बर तलाग देखे चले जाते है वैसे गया तो इस फरिष्टा फिर किसका बनेगा अरे इसी मक्कार भाई का और ये धन दौलत और गहने किसका अरे वो भी इसी मक्कार भाई का तो फिर मक्कार कौन है बड़ा सुल्तार मक्कार सुल्तार एक दूँगा ना एक लड़ू निकालो जाए हाँ लड़ू दो हो जाए समंदर बड़े गुष्चे में है एं समंदर माता कुष गडबड नहीं होनी चाहिए इस समंदर में हावा होगी आखिर समंदर है ना कभी ऐसा होगा लंबा उमर वाले चले ऐएंगे सरव ना तेरी मुझ से कुछ मत बोलना मेरे जीम में कुछ काला ताझ नहीं है जी क्या ने समदर में गया उवहा नाय कुछ दिखाईनी दे दे रहे वह तुम लोग को समझ में आ रहे की नी वो नाय गगा और नहीं तो क्या उसके साद दूसरों कोई नहीं गया न आ गया अगया तो क्या ज़ते है वो वो अवरुत का नो करे न मुझे तो दूर से एक नव दिख रहा है समध्रमाता दीदी ये हमारा नव है किया हाँ हाँ ये सच में आनंद का नव है हाँ पक्का हमारा ही जगह का नव है कुछ नहीं है आज कुछ नहीं मिला इनकी काबलियत है इनके लिए हमाँ जिन्दा है अरे क्या हवा है बीच समधर में मुझे आज इस बूकर है न पड़े एक पैसा भी नहीं मिलेगा जब समध्रमा के पास नहीं जाना है तो नहीं जाना है या तो खाने पीने के लिए होटल जाएंगे नहीं तो कहीं पे बैठके पी रहे होगे समुद्रमा को तुम लोग नहीं जानते जितना मेहनत करके तुम लोग कमाते हो न उसी मेहनत के साथ अपने परिवार का देखबाल करो वरना ऐसा ही हल होगा चलिए मा आपे आज तुम लोग सब क्या पी होगे पिर रजुबाई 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 कौन है रहे अरे आप लोग करे हाँ मैही हूँ अरे भाईया ये हवा और तूफान रुखने की नामी नहीं ले रहे बहुत सारे घरों में खाना पकाई नहीं आज वो बच्चे को जड़ा देना और एक बरतर लेके आना समद्र मा मचाएगी बाकी सब कहा है मैं जी इधर देजिए इसमें कुछ देदो लीजे जी आज इसके कारण बच्चे लोग भूके नहीं पड़ेंगे बखाट बड़ा धन्यवाद आपने जाते हावा थोड़ा थोड़ा लगा है अई बड़े भाई कौन है? खाना लेके आए या क्या? हाँ जी उनसे बोलिए बरतर लेके आने के लिए दो बरतर लाना अरे भाईया ज़र आ रहे क्या? अलि भाई आ रहा हूं मैं लो लो चटनी भी लो यह लेजिए अरे मेरे प्यारे बेटा तू हमारा भगवान है ऐसे की भगवान सामने आके खड़ा है वैसे ही ठेरो ठेर ना में ता बता रही ना एक बात ठेर ठो साई हे किदर जा रहे हो वह मुझे मारने के लिए भगा रहा है तू ही बता ना बया इनकी बात सुनकर कैसा चुपचाप रहू क्या बोला इसने जो कुछ बताया बया को बता हूँ माल में इसने क्या बताया एक दिन समुद्र के अंदर जाकर डूब मरूँगी जैसा बोला तूने क्यू मरना चाहता है तू अगर पापा निक्को को मना नहीं करेंगे तो हम मर जाएंगे मेरे जैसे एक गरीब और अनात को इस लड़की को मेरे हाथ में देगी क्या बाकि सब ठीक है लेकिन तुमारे लिए कोई नहीं तो हम सब कौन है बाई जब से तू मुझे मिला है तब से तू मेरे भाई जैसा है मेरी मा के लिए तू एक बेटा है आप ये वाके ले लिए क्या मुझे सब कुछ पता है यहाँ पे क्या हो रहा है मैं तुम्हें मदद करूँगा कुछ चीजे मैंने भी तैय किया है जितना भी मैं कमाऊँगा ना उससे तुम्हारी लिए भी एक नाव लोंगा उसके बाद मेरे घर के सामने तेरा भी एक घर उसके बाद तू आ जा ना इससे शादी करके देखो कैसे शर्मा रही है जाओ ना बाईया अरे नीली, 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 महा रोतो, महा रोतो, अहा है, बोतो, कि इतने दिनों में तू कहा थे अभी रोना बन करें मैं आया ना तेरे लिए मेरे नीली को मैं किसी के लिए नहीं बेज़ुक्राइब इजर कोई नहीं है क्या है कौन है क्या आप आपको मुझे याज है काफी साल हो गएं क्या तू मुझे देखके खड़ी है क्या है कि चोटे सरकार आपके सब छोटे मालिक के छोटा भाई हूं मैं अमशा मेरा नाम है हाज जाने के बाद सब मुझे हाज ही बुलाते हैं मेरे भाई के नौकर के बोलने के बाद तुम्हारे बरे में पता चला बड़ी बेहन की बच्चे के लिए अपना ही जिंदगी त्याक दिया हाँ छोटे मालिक को मैं और एक बहन भी है मेरे को बच्चे नहीं है मेरी बहन को थी तीन या चार शाल पहले वो तीन जन एक एक्सिडन में देहान दो गया सच बोलो तो अभी हमारे खांदान के वारिस अभी कोई नहीं है थोड़े जमीन जायदाद सब है वो सब बेकार पड़ जाएगा समझके तभी याद आया जो वो नौकर ने बोला हमारे खांदान का एक एक जनम एक बेटा इसी गव में है पहले उनसे मिलना है वो आने के लिए वक्त होगा कोई परवा नहीं आज नहीं हो तो मैं आओ कभी आओंगा हाँ आपके प्यार के बारे में भी उसने मेरे को बताये है आप उसको भूले तो नहीं उसे में कभी भी भूलने पाऊंगी एक चुमाद हो गया चोड़ देना बच्चे को मुझे दे दो ना देखे मेरे बच्चे को मुझे दे देना आओ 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 मा वो कौन है यहीं से जा रहे है ना वो क्या है कि कौन है कि मुझे पता नहीं है हमारे गर से यहां निकल रहे थे तुम आओ काफी ले क्या दियो हमा मैंने एक अच्छी नाव देखा दाम भी कम है जागा उने से पहले करिद लेना सुनो मैं एक बात पूछेंगा तो आप गुसा नहीं करेंगे मेरे बच्चे जो तुम्हें इतराज नहीं है तो ओ लोग तुम्हें मार देंगे लेकिन क्यों मेरे पास भी नाव है अभी फिर भी ओ लोग दनवान है बेटा अगर नहीं मिला तो मैं उसको लेकर आओंगा मैं बुलाओंगा तो वो आएगी आनंद आपके लिए एक चाय लो क्या हाँ जी आम इना एक चाय लेना आपके लिए मेरे पास एक खुश कबरी है तो एक और एटम लाओं क्या आप जो भी एटम लाए हम खालेंगे आप तस्रिफ रखिए ओधर अधर बेट इर बेट इदर बेट ये अभी नहीं पताओ तो मेरा जिघर टूट जाएगा या है भाई बोलना इसे लिए ना बैटने बोला जया भाए वह आपन मैं अभी शहर से सीधा यहां आया किसलिए मालूम है क्या बात है यह हुई ना बार वहाँ एक अरब वाला आया है अरे मकर तू अभी बड़ा अदमी बनने वाला है ना और कुछ ने उनको एक शादी करना है अरे यह तो मैं सुनते ही मैं सीधा दवड के चले तेरे पस मकार अभी कौन है कौन है मकार अभी करोर पती है ना करोर पती वाके में तू मकार नहीं रमला लो है अल्ला मकार देख फिर से सही नहीं ये सही नहीं क्या रहे पानी देते वक्त वहां क्या बाचीत कुछ नहीं है तो फिर आज से तुम्हारा कोई पानी वानी नहीं चाहिए. जाओ, भागो. तुम्हारा पानी नहीं चाहिए. जाओ. क्या है? क्या रहे, सायतान? तुमको अंदर कोई काम दंदा नहीं है, क्या? वो विचारा है. आपने बेटी को जाके बोल दो बेकार के बगवास में नहीं पड़ने का हट जामें अंदर ए मकार भाई ये अगर अभी रोका नहीं तो फिर बहुत बड़ा मुश्किल होगा मैं जाके जितना जल्दी हो सके वो अरब वाले को लिके है ठीक है वो बंद करो ये आवस बेंद करो ये आदमी को ये ही कामी और समय ये बजाता ही रता है उसको कुछ भी दिखता नहीं ये न तो हमारा दुख उसे कुछ भी नहीं दिखेगा पिछले वर्ष एक दिन रोड में एक गाड़ी के नीचे गया था ये चैट से मैंने नहीं कीचेगा तो ये मरजा था था उस दिन मुझे मालूम पड़ गया इसको आख का रोशनी चले गए उस दिन से हमारा दोनों का जिन्दगी सर्वनाश हो गया अरे तू कुछे मुझे बतना वालेती न लगता है वो अदमीत फिर आएंगे आनन को लेके जाएंगे बाद में में कभी जिन्दार ही रमगी मैं इस समुद्र के अंदर जाकर वो सब चोड़ दाना तो अब इस समय उसे एक ब्याक करवा दो सच में उसे ब्याक करना ही पड़ता है वो नहीं हो सकता है क्योंकि वो नीली के पीछे पड़े है वो एक लेक्षमी क्या बेटा उसे ब्याक करने में सुनता है इधर सब कुछ वो ही बोलता है तो ये उसे ब्याक नहीं करेगा तो भी वो लेड़ी की सर्च में इधर दोड़ कर आएगी यहां से भी चोड़ना पड़ेगा क्या ए समद्र मता हमें तोड़ा भी प्रेशान नहीं रही तू इस तरह परिशान मत हो मैं एक बात बताऊं आनंद को एक ना हुआ है ना तू हमारा साप से जाकर लड़की मांगो हमारा साप वो अवरत जैसा नहीं है अच्चा आदमी है इस बारे में तुम सोचो अभी मैं चलूं क्या उठो जी चल जाएंगे ठक, सब मेरे मचली खरिद कर पाईसा नहीं देता है मुझसे भी यही होता जाता है अरे जेलदी चलो हाँ हाँ, तू जेलदी जा तुमारा बैटा है ना उदा अरे दीदी, घर में जाकर मुझे बहुत बड़ा काम है मालूम है तुझे दीदी ऐसा ही बोलता है, तू गुसा मतो जा चल चल, सब लोग जाओ मुझे क्या है, मुझे मचली बेचना है जाओ, अरे जा जा चलो दीदी, इधर आनंद का गेर कहा है एक नाउगा का आनंद है वो ही क्या, तू कौन है वो सब चोड़ दो मुझे बताओ, आनंद कहा है आहा, एह, लेड़की के देखो आरी चोकरी इस उमर में तू ऐसे चल कर मत दिखाओ बेड़ी आई वाली मैं दिखाओगे नहीं, नहीं, इसे पूछेगा तो ये हमसे नहीं जवाब दिया ना मैं दूसरे गाओं से आती हूँ स्कूल में पढ़ती हूँ क्या, तुम स्कूल में पढ़ती है? हाँ, दूसरे गाओं से पढ़ती हूँ दूसरे गाओं से आती है? उदर तुमारा गैर कहा है? देखो चोकरी ये दीदी उस गाओं की है उदर रेविदास का बेटी हुँ मैं क्या तू रेविदास की बेटी है हो मैं और तुमारी मा बचपन का दोस्त है तो तुम रिष्टदार है अरे बहुत बड़ा रिष्टदार है अरे इदर की लेश्मी है ना उसका बाई है ये रेविदास अरे लड़की तुझे तो ब्याग ते हुआ चुका ना वो वो शादी नहीं हो पाएंगे क्यूंकि मैं आनंद से बहुत प्यार करती हूं माल में अरे बापरे ये लड़की क्या-क्या बात करती है देखो चोकरी जल्दी वापस जा देखो दीदी मैं एक बात बता है तुम तुम्हेरा खाम देकर चलो ना इधर से मैं जाती हूँ देखो चोकरी लोग इसे मत दिखाओ आनंद को अरे तू क्या करिया चल दिया अरे चोकरी तुझे मालूम है तुझे देखने के बाद वो माबापके जाकर बताएगी कोई बात नहीं है मुझे इस बारे में कुछ भी डर नहीं है तुझे आनंद को कैसे मालूम चोटे से उमर में मुझे आनंद मालूम है हम दोनों एकी गाओ में पलबड़ी हुई ना इसलिए मुझे दूसरा शादी पसंद नहीं है मैं इससे भी जाकर शादी करूँगी तुझे सच बताती है तुमारा माबाप दुमारा ब्या के बारे में दूसरा सोचता है न उन लोग का पसंद का लड़का मुझे पसंद नहीं है जादी नहीं करूंगी इस तरासे से सीधे चले जाओ हम दोनों गेर में जाकर उतना काम है जल्दी जाना पड़ता है इसलिए जाती हूँ देखो वो यह घर आनद का माए वो दीदी आओ ना बेटी मेरी लागली तु अब मुझे देखने यहाँ आई है बेटी देखो दीदी यह वापस नहीं जाएगी मुझे मालूम है तुम्हारा बेटा को ब्या करने वाली है वो अवरत इसके माबाब को देखने के लिए गई है ठीक है मैं चलती हूँ आनन्द कहा है काम होने के बाद आनन्द और उसके दोस्त को लेकर जाल लेकर आने गए है तुम्हारे गर में बिना बता यहाना अच्छा नहीं है पार्शाल गई लड़की गन नहीं आया तो बहुत चिंता रखते हैं जल्दी घर जाओ मुझे कुछ फार्क नहीं पड़ता मैं कभी वापस नहीं जाओंगी मैं आनन्द के पास रहूंगी बस पूरा गाओं फैला देगी वो आओ आओ तुम यहाँ बेटर बेटी मैं काफी लेके आती हूं लगता है पार्शाला जाने से पहले काई होगी ना तुम्हां माजी मैं यह दो पर को खाई थी मुझे भूक नहीं है अरी कहा है तुम्हां ओमने लक्ष्मी है चुपकर बेटी एदर ए जल्दी आ बाहर कौन है इस गाओं की एक आउरतु वो लेड़ी की को बाहर चोड़ दो तुम्हां ऐसे कौन है कौन है वो कौन रिष्टिदार कहा है हाँ कहा है देखो मुझे सब कुछ मालूम पड़ गया अब इदर आईए न ये चोकरी वो कहा है ओ उस लड़ी की मैंने बात करके बेज दिया है लगता है उस जरफ जारी है अंदर जाके देखू क्या मा ने ने तुम खड़े हो जाओ हम फिर दे है बगवान चली गई अच्छी दिन निकला देखो बेटी मैं जो कुछ कह रही हूं अच्छी तरह सुनलो अब तुम कर जाओ मा क्या बत पतर यह मैं जाओं गयर नहीं कर जाओंगी समधर में जाकर धूबूँगी मालू नहीं क्यों ऐसे जित कर रही हो है बगवान मालू नहीं मुझे क्या करना है नीली नहीं चाहती तो ठीक है वो यहीं पर रह सकती है आनंद ठीक ही कहता है आप दोनों के मर्जी है हम ओड़ी वो लड़की को बाहर बेज़ेना अधर को बोल रहा हूं बेज दू उनको बाहर नहीं नहीं बेजुँगा मैं देखलेना आप वो मेरे लिए आई है मैं उससे शादी करूँगा रहुंगा मैं देखबाल करूँगा उसका जादित है किया हुवा लड़की है, तू क्या समालेगा, मार के इसका घर जाला दो, या के उस लड़की को बाहर निकालो नेली, मेरी मार अनल अनल मारो, मारो, इसे मार लालो मारो, इसे मारा बॉरणाओ अनल जोड़ो जोड़ो इदर मेरे अनत को चुछ मत करो अनत को कुछ मत करो अनत कुछ मत करो तू इदर इंदर को आग लगाओ जैर दे लगाओ कौन है आप लोग कहा जा रहे हैं ठेरिये मैं तो समदर जा रहा हूँ यह तो शहर जा रही है वही तो पूछ रहे हैं वो लड़की कौन है हाँ वो तो मेरा भाई की छोटी लड़की को तेरे को मालूम है ना उनी की बेटी है यह ओ सारुसू की बेटी है अच्छी तरह बड़े होगी है बहुत पड़ी लिखी है तस्वी कक्षा में फिल किये अब कॉलेज में पढ़ाई कर रही है मैं टूटिरियल कॉलेज में पढ़ती हूँ इसका बाप एक मांजी होते हुए भी पढ़ाई बढ़ाई के लिए बहुत एहम देता है अब सरसु कीत अब्यत्र टीक है ना नई नई मां अबे मचली बेचने के लिए जाती है जारा खांदान में कितने जन काम करने से उस खांदान का देखबाल होता है पीता जी आए ना दो बस पकड़ कर मुझे जाना पड़ता है अब देखो ये टाइम के बात पहले अपने को एक बस में चड़ने के लिए डर लगता था ठीक है बेटी, तेरे मां को ये जरूर बताना कि मैंने उसका कुशल पूचा है बूलना मत इस लड़की तुमको पसंद आया क्या? ये क्या प्रोचर है आपने, ना सुन्दर है लड़की वही मैं भी बोल रहा हूँ आप इस तरह बात करेगा तो मैं जाती हूँ वो मांजी के ल्णाव आप सब आने वाले है नहीं तो तुमको बस चड़ने में मैं भी आता था फिर मिलेंगे, आम जालते हैं उनको ऐसा नहीं बुलाने का नहीं, तुम ऐसा अभी बुला सकता है ये पांगर हूँ आपको, मैं जाती हूँ बहुत अच्चा लड़की है क्या, तुमारे लड़के के लिए अच्छा होगा क्या मैं ही इस बात पर पूछने वाली थी अगर आपको पसद आया मैं और वो मिलके लड़की देखने हूँ आँ जाएंगे आँ, वो ठीक है, पहले उसको ये बात बता देना तो मैं उदर जा रहा हूँ जल्दी आना है, जल्दी आना मा आनन्द, एलो काफी पीलो आँ, आज दिन अच्छा नहीं था सामुद्रा इसा ही है बेटा हाँ, रामुने एक बात बोला था मुझसे तुमने बोला था क्या? बहुत अच्छा लड़की है अच्छी तरह पड़ाई भे की ही जो भी हो मुझे नहीं चाहिए करके बोला मैंने मुझे कभी भी एक बीवी हो तो वो मेरी नीली ही होगी आनन्द, जो मैंने बताया भूल गए हो क्या? जो मैं कहती हूँ वो मानो की नहीं? इसके बदले में कुछ भी बोलो, मैं मानूगा आनन्द, मेरे बात तो सुनो आनन्द ये मेरी जिन्दगी की सवाल है आनन्द, मेरे चोटी लाली है न तू मेरे बात तो सुनना पड़ेगा ने पंचमी, मुझे तुमसे कुछ कहना था कृपिया यहां से चले जाएए अगर मैं आपसे बात करूँ तो सब लग बुरी नजर से देख रहे हैं कह रहे हैं कि करपा ही जैसे तुम भी पंचमी, ये दुनिया गोल है एक जगा वरना दूसरा जगा घर पे मेरा शादी का तयारी हो रहा है मेरे चाचा के साथ मेरा बात हुआ उन लोगों के ये बच्चा चाहिए क्या कह रहे हैं, इस बच्चा और उस मा की क्या सम्मद है ये कार्तिका और प्रताप का बेटा है आप मेरी बच्चा है आपके गर में जो कह रहे हैं उसे सुन लीजिए जो लड़की वो कह रहे हैं उसी से राड़ी कीजिए हम इस गाउं को चोड़कर चले जाएंगे जो कुछ इस गाउं ने हमारे बादरे में बताया वो बस है, और कुछ नहीं सुनना है मुझे बंचमी, इसके लिए तु एक बार भुकतेगी तब तुम अखेली होगी किसी और की बात सुनने से हमारे अपना जिन्दगी बरबाद हो जाएंगे ये किसी और की बच्चे नहीं है ये मेरा बच्चा है ये मेरा बच्चा पंचमी पंचमी कौन है? आ आ रही हूँ देखो तुमारे लिए क्याला या बच्चा सोय नहीं गया सो रहते अभी उठा है यहां देखिए मैंने तो बताया है न यहां ना आने के लिए तुम्हें देखे बिना मेरा जिया नहीं जाता इसे भी ये तो आखिर मेरा दोस्त का अउलाद है यहां देखिए बेकर की बादे मत कीजिए ये प्रतापा और कार्दिका के बेटा है और अब ये मेरी बच्चे है इस गाउं वाले हमें इस गाउं से भी बगाना है क्या तुम दोनों के लिए मैं हूँ नहीं, मेरी दीरी को जो हुआ है ऐसे मेरे और इस बच्चे को नहीं होने चाहिए आप यहां से जाहिए हमें मुड कर भी नहीं देखना है अगर मेरे पागल पापा को कुछ हुआ है तो ना मुझे से नहीं पाऊंगी दुबारा यहां मत आना चला जाहिए यहां से मा, मैं जाके जल्दी वापस आजाओंगा आप कौन हो, मैं जानता नहीं हूँ आप आनन्द है मैं आपको पैचनता हूँ हाँ जी आप शायद मेरे को पैचनने नहीं आप थोड़े दिन पहले इदर आये थे ना मैं आया था, आपसे मिलने मेरे लिए? क्यों? आपके मान ने कुछ नहीं बताया किया मैं बात उल्टी सीधी नहीं करूंगा इसलिए सीधी सीधी बताऊंगा तुमारे बारे में मेरे नवकरन बताया है मैं और मेरे बीवी बहुत सोच समझ के एकताय किया हमारे खांदान के आपके वारिस तु है मैं? क्यों ऐसा? मैं आपका कौन हूँ? तुम आखिर मेरे बड़े बाई का बेटा है एससे मत बूलिए मेरा पिताजी का नाम प्रताप है यहां के सब लोग जानते है कि मैं प्रताप का बेटा हूँ वो ठीक है, जैसे भी हो हमें अपना इरादा ताई कर सकता है कि नहीं? इस बात के लिए आप इधर मत आईएगा आपका कुछ भी हमें नहीं चाहिए इस सिलसिले में तुम हमारे लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा उस जमीन दौलत मैंने बोला ना नहीं चाहिए मैं अगर यह सब लूँगा तो मेरा मा का नाम खराब हो जाएगा नाना, ऐसा कभी ने सोचने का और कैसे सोचूँगा मैं मेरे पिता जी का नाम आपने बदल दिया और मैं चुम रहा हूँ देखिए, आप उमर में मेरे से बड़े हैं इसलिए मैं गदर कर रहा हूँ आप जाहिए मैं हाथ जोड़ के कह रहा हूं, जाहिए बेटा मैं आपसे कह रığını बेटा मुझे माफ कर दो बेटा, उस आत्मी आने के बारे में तुछ से चुपा दिया था मैंने, आमें तो सिर्फ पैसे की कमी है, तू दुबारा मत गरीवी की वज़े से अपनी मा को नहीं बेचेगा ये, तुम्हारा बेटा ऐसा नहीं है, मेरा पिता जी का नाम प्रताप है, मेरे बारे में आप क्या जानते हो? मुझे अच्छी तरह मालम है कि तू प्रताप के बेटे हो, मेरे दीदी कार्तिका, वो बहुत अच्छी लड़की है, उस दिन महमत कान ने मेरे पापा को बहुत अन्याय किया है, इसलिए मेरे दीदी ने उसने पसंद किया, मागर कार्तिका दीदी ने प्रताप को अन्याय पास जाता हूं तब मैं उनकी पास ही रहता हूं अनन्द अरे बेटा अरे हमारे बेटा हम तो सही में बच गए समदर अभी बड़ा क्रोधी दिख रहा है पानी सारा पुरा खतरनाग लग रहा है साथ में बहुत सारे दोलत भी ला रहा है अनन्द बेटा जो बेए ऊने को आया है अब जादा समय नहीं है अली बाई किदर है वो सो गया होगा पकर भाई के दुकान में सोते है न वो हमेशा मस्तान के दुकान में ही सोता है न तो फिर आज क्या हो गया किसी के बारे में भी बुरा कहने के लिए आप ही पहले होंगे यह हुई ना बात तेरी किये वो गुसा हो रहा है हम पे ऐसा हालत हर वक्त नहीं मिलेंगे ए आनद भाई हम एक काम करेंगे हम लोग चलेंगे उसको यह आखे वेट करने दे उनका हिस्सा दे देंगे ए वो कहा के नियम इससा सिर्फ काम करने वाले का है क्यों वानत भाई अरे जरा चुप रहना तुम लोग तुम लोग काम के लिए तयार हो जाओ सुनिए अली बाई को देखा क्या कई कुछ नहीं देखा कई बार मकार के दुकान पे गया लेकिन अस दुकान भी खोले नहीं हरे मकार भाई के साथ वो भी कहीं चले गिया होगा क्या उनका बीवी से मिला वो बोली कि वो अपनी बेटी को लेके और कई शहर में गया हुआ है उस समय अपना बंदा वहीं था वहीं सब कुछ बोल रहा है हाँ अपना बिजनेस करने के बाद हम ढूने गए आप लोग दुकान में देखिए और मैं जाके आउसे ढून के आता हूँ आप जो कह रहे हो मुझे पता नहीं वो मुझे मानने के लिए इदर आएगा तो रमलत इदर से चली गई बिचारी मालम नहीं है वो कहा है इस सबका कारण वो काजल बेचना वाला है इससे क्यों दोशू मेरे कारण से हुआ है भूक मिठाने के लिए एक काम के लिए इदर आई थी तब तो आली भाई जंगरा के समी में वो भी आहा थे वो रमला को ले की जने के लिए सोच था मगर नहीं हुआ वो से इतन उससे महर डारता था जानते हो किदर गये मुझे मालूम नहीं है बेटा पता नहीं किदर गये हा लो यह पकड़ो इसको रखो ओ कहां गया ह वो आली से मिलने गया है आली भाय अब तक नहीं हाया है क्या काम जाते वक्त बहुत ढूंडा उनको आज दोपैयर को भी नहीं मिला उनको कहां गयो हूंगे बेटा, सभी के पारे में आनन-धी फिकर कर रहे हैं, कोई उसकी फिकर मैं कर रहे हैं देखिए जचा जब से वो चोटे हैं ना नीली और आनन ने एक साथ खेला करते थे उसी की वज़े से उस गाउं को हमें चोड़ना पड़ा जब आनन ने नए नीव और सब कुछ करिदा है ना उनकी जिंदगी बदल गए होंगे अब तो मेरे पेट जल रही है देखे बैया इस गाउं में उस लड़के को दुसरे और लड़की से शादि करना है मालू नहीं क्या होने वाला है अरै कोई बी किसी से शादि करने से हमारा क्या अन देखे बिना चलना अपना बेटा को बहुत अच्छा और एक लड़की मिलेगा ना हाँ, वो भी तो मैं भी कह रही हूँ, जो मैं कह रही हूँ, आपको भी समझने नहीं आ रहा है, अब भी आनंद उसके मन में उसी के बारे में सोच रही है, इसलिए इस कौम भी छोड़कर कहीं और जाने का सोच रही हूँ किदर जाने की बात कर रही हूँ माँ? अच्छा, अली से मिला ग्या? नहीं जी कल गये होता अरे इसमें क्या डूणने का? कल काम के लिए जाते वक्त वो पहुंच जाएंगा ना मैं वहाँ इतना देर तेरा ही बेट कर रहा था पैसा मैं इनका आद में दे दिया आ दिया है मैं जा रहा हूँ अच्छा, ठीक है माँ, कुछ खाने के लिए गरम-करम मचली के करी है आरे भाँ, ठीक है अरे आनन्द भाई, हमारा अली अली भाई? लो, लो, आजा अरे आरे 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 यह आनन्द के चेले जैसे जब चल रहा था मैं समझा यह आली एक अनाथ है उनको देखने जो भी लोग आये उनका रिस्तेदारिश नहीं है रहे उसका मरा पढ़ा हुआ देखकर उससा नहीं जा रहे मेरा भाई हम एसे एक गया अरे भाई कुछ उदार पे मिलेगी क्या पैसा कल दे देंगे आज पैसा दो कल उदार पे देंगे अगर इनको समझ में आया तो बहुत अच्छा है अब इतो दारू नहीं मिलेगा अब तो उटके चले जाने का ना अबे तू जाना बे अबे राजु भाई चल इसी को बोलते है जब बात बोलते है किसी को समझ में नहीं आता है अरे उस्ताद कल अपने को दुकान खोलना है कि नहीं मेरा मतलब पर्चो रोज आपका शादी है ना कल हम आउज मराएंगे ना अब एक बात बताओ उस लाउंडा और उस लॉंडी के बीच में कोई गरबर था क्या कौन लॉंडा और कौन लॉंडी अरे वो आनंदा और मेरी होने वाली पतली अगर वैसे पूछो तो वैसे पूछो तो मैं तो हाई बोलूँगा क्योंकि अंदर की बात बोलने से अंदर की बात किसका? नहीं, उनके अंदर की बात देखे तो, ये बंदा उस गाउं से आए, कभी-कभी ये लॉंडी भी उनको डून के आते हैं हाँ, इस बात का पता करना है, तू कली वहाँ जाना, वरना हम बुडबक हो जाएंगे ना हम तो बुडबक नहीं बनेंगे ना, आप लेकिन बुडबक बनने का चांस है, मैं जाओंगा, जाके पता करूंगा, लेकिन फाइदा नहीं है ना, परसोर उसको शादी है ना अगर इसमें कुछ सही है तो उस हिसाब में मैं सोना मांग सकता हूँ ना, अभी नहीं पूछा तो नहीं मिलेगा उस लोंडे को यहां से भगाना पड़ेगा आनन दिदा देखो, बहुत देर हो गिये बेटा, आओ, गर आकर कुछ खालो आप जाए मा, मैं फिर आऊंगा आओ ना बेटा, जब से तुम समुद्र से निकले हो, कुछ भी नहीं काया है, मैं भी कुछ खाया नहीं आप जाके खाईए, मुझे कुछ नहीं चाहिए मुझे रूलाना मत, बेटा, मुझे मालुम है तेरे मन में क्या चल रहे हैं हमें तो यही की लिका हुआ है किसमत में नहीं है तो नहीं चाहिए मुझे, नहीं, लेकिन कल मेरे सामने ही वो हम कहीं और चली जाएं क्या कहां जा सकते हैं बेटा मैं भी उसी के बारे में सोच रही थी इस समुत्र देता इसी है एक लड़का और लड़की को कुश कर देती है बाद में बाद में मा इधर देखो बेटा द्यूसरे लड़की से शादी करो और बच्चों के साथ कुश रहो नहीं जाहिए कुछ मत बोली आप मुझे छोड़ दीजिएगा अकेले रहना चाहता हूँ मैं हे बगवाल मेरे बेटे के मन को तुझी से लाना होगा मालुम ने मुझे क्या करना है अरे ज़रा जल्दी करो न यार लो वैसे आज दार्यू के दुकान नहीं खुलेंगे क्या आज नहीं खुलेंगे कल दुकानदार की बेटी की शादी है कल ये शादी ओने के लिए ये बरकुरदानी सोचना पड़ेगा अरे बहुत जरूरी है तो तो माली के घरी चले जाना मैं तो उसके लिए नहीं आया मैं तो दूसरे एक चीज जानने के लिए आया मेरा पास टाइम नहीं है बड़ा अच्छा खेल चल रहा है अरे तीरा टाइम कहा गे अरे कल शादी है ना पैसा भी है इथर देख रारू भी ला सकता है तू इपर आना आना रह मैं खेल चुढ़ा ठीक है चल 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 हम अभी आते है जो भी हो प्राब्लम है तो खैल दूसरा क्यों खैल करने से प्राब्लम नहीं है वो मेरी बाई के बेटी हो तो भी उसकी बीवी के सोभाओं में इस तरह वो चलती है आने दो उसे इदर आने दो उससे उसे लोगों को भी मेरे बारे में कुछ भी नहीं मालूम है आने के बाद में दिखाऊंगी में कोन हूँ अरे सुन इस बारे को में कुछ भी करूँगी माजी आप आज ही उदर जाना अगर शादी होना है तो कहने में कुछ जादा ही होना चाहिए अरे मैं अब भी चला जाती हूँ, ये पागल आएगा तो भी मैं चले जाती हूँ नहीं, मैं आजी आना पड़ेगा क्या अरे तुझे भी सब कुछ मालूम है न, मेरे बाई को टी कहे तो भी, वो आवरत को पसंदोना चाहिए न, यही बात है तुझ वापस आने के बाद ही, उनका काम तमाम करना है, वो लड़की यहां आते वक्त, वो बंदा यहां होना नहीं चाहिए आप एक दब बरोबर बोले, उसका साला नाव और जाल तुझ वो जला कर भेखो, उसके बाद वो इदर से चले जाएगा हमारे हाते ही, आप आदमी खटा कीजिए, तब जाके हम देखेंगे किसकी ताकत है, है ना माजी नहीं तो नहीं चाहिए ना, नहीं नहीं ठीक है पहले तुझ जाके आ, है करसन डाल के मशाल जला भाई, आग देखके आनन्द भी आएगा हाँ, उसको मार के वही पे काड़ देंगे हाँ, पेट काड़ के समुदर में डाल देने का, मचिली खा लेगे ना हाँ, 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 हाँ पूöyle आपन में देए आओ इसी जगह पे जीना है मुझे सुकून से आराम से उससे मैं ही शादी करूँगा तुम अच्छा करना है कर लो आराम मेरे बात सुनो रुको आराम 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 रुको रुको आराम कहां जा रहे हो माँ मुझे छोड़ो उसके बिना मैं जी नहीं सकता मुझे छोड़िये मैं कह रहा हूँ मैं जी नहीं सकता। आनत मेरे बात को सुनो आनत। जाया। उसके बिना मैं जी नहीं सकता। आनत। मत जो आनत। आनत मेरे बात को सुनो। आनत। मेरे बात सुनो आनत। मुझे चोड़कर मत जाओ। आनत। आनत। नहीं जाना बिना। आ अधेरहा beggे करत्तिगा देवी Jahrh दिली बाहर आजा में आया वतेरली अकोट अनें क्रेदाश अड़िए हटना अड़ु आखंगकी ए मटे रोखनें क्या आपल आपड़ी क्या पताया है वरोगनामद पॉढल पार नहीं पॉलने का उसको छोड़ आखे accents मेरे माँ तू मुझे मारा अरे सुनने को या आवाज नहीं निकलना यह में अगर तुमको पहले मारता तो यह खांदन कपका बच्गया होता पिताजी क्या बखवास बोल रहा है तुम मुझे खुडने का अरे सूरस से ज्यादा प्यार करना वाला आनंद ही है इसको आनंद में क्या कमी है इससे ज्यादा महनत करना वाला यह गाओ में मिलेगा क्या मेरा बहन सब कुछ जानने के बाद शादी तय करने का बाद भी सही टाइम पर गहने ज्यादा मांगे तब भी मेरे को पता चला आपी आएगी साथ में नहीं होगी हाँ तो फिर माइन को लेकर आओंगा बेटा तुम लोग जाओ जाओ अरे रुक दू चल हुँँँँँँँँछ मैं क्या हुआ, यह मैं क्या जेख रहा हूँ आदन तेरे को यह लड़की सौफ देखे वो अपनी बड़ी बेन के पास चली गए क्याओे, क्यासे सकता हुआ क्या अपनी हुआ हुआ क्याओे जेखे क्यासे सकता हुआ क्याओे